अपने पिछले वीडियो में एक्जिल स्केलटन के बारे में बात की थी तो उसी को कंटीनू करते आगे जो हमारा सेकेंड है स्केलटन अनेटमी का हुआ है आज की वीडियो हम बात करेंगे डीटेल में एक्जिल स्केलटन के बारे में ओके सो आईए स्टार्ट करते हैं हमारे हाथ पैर्स के बोन में यहां पर टोटल नंबर ऑफ बोन वान ट्वान होती है जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा था कि एक्जिल स्केलटन में 80 बोन होती है और वहीं जो अपनेडिकुलर स्केलटन है आपका यहां पर 126 बोन होती है Appendicular skeleton में जो पहली चीज़ आती हुआ है Pactoral Girdle Pactoral Girdle एक ऐसी बोन होती है जो हमारे इन आम्स को हमारे इस टॉर्शो, हमारे इस बॉड़ी, हमारे इस स्टॉक्चर के साथ कनेक्ट करती है यह दो तरह की होती है, पहली Clavicle और दूसरी Scapulet, हम दोनों के बारे में एक एक करके बात करेंगे Clavicle एक long bone है which lies horizontally in our body, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यह हमारे shoulder bone को हमारे sternum से connect करती है, और जिन लोग के body में बहुत कम fat होता है या जिनकी अपर factorial muscles develop नहीं होती है, उनके में सामने से दिखती है यह वाली bone, इसको हम collar bone भी बोलते है, जैसे देखा होगा आपने, नहीं तो आप इस image में देख पाते हैं, है ना तो यह जो उपर से यहां पर दिखती है, इसे एक clavicle bone बोलते है, और यह हम अच्छा दो होती है, एक right side होती है, एक left side होती है, so total number of clavicle bone किती हुए हमारे body में, two, जो second bone आती है हमारे factorial girdle में, वा है scapula, scapula एक wide bone है, एक flat bone है, या आपके जो upper arms के जो bone होती है, humerus, इसको connect क एक left side में, और दोनों आपस में एक दूसरे की mirror image होती है, जैसे कि आप इस image में देख पा रहे होंगे, so total हमारे factorial girdle में four bones होई, two clavicles and two scapula, अब बाताती है हमारे arms की, arms में किती bone होती है, हमारे arms में एक bone होती है, यह humerus, जो यहां पर bone दिख रही है, long bone, इसे humerus बोलते है, यह भी दो होगी, आपके हाथ दो है, right and left, दो होगी, so total number of bones in arms, two, वहीं आगे बढ़ते हैं, जो हमारी यह four arm होती है, यहां पर आपके दो bones होती है, पहली होती है radius और दूसरी होती है, अलना, radius मतलब जो यहां इससे निकलती है, उठे की नीचे से जो bone निकलके, यहां पर connect हो रही है, इसको radius बोलते हैं, जैसे आप यहां पर image में देख पा रहे होंगे, वहीं जो bone आपके radius के opposite है, इस साइड है, इसको बोलते है, अलना, हमारे body में दो अलना होती है, कि साथ में, एक इसाथ में, जैसे कि आप image में देख पा रहे होंगे, so total number of bones in four arm is equal to four, दो अलना में भी eight है, तो total number of corpus किते हुए हमारे body में sixteen, वहीं उसके आगे बढ़ते हैं, तो हमारे पास होते हैं, एक wrist में five metacarpus, जैसे कि आप image में देख पा रहे होंगे, so total number of metacarpus किते हुए हमारे body में दोनों wrist मिला के ten, वहीं अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो इन उंगलियों को ph fourteen phalanges होते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहां पे, जो आपको green, blue और orange या red बोल सकते हैं, orange या red जो भी है, orange या red color से, यह उंगलियों हैं, तो total यहां पे fourteen phalanges हैं, एक wrist पे, so यह दोनों wrist मिला के आपकी किती phalanges होई, 28, इस image को हम फिर से एक बार discuss कर लेते हैं, क 8 carpus, जो आप purple color से देख रहे हैं, वो है 8 carpus, फिर उसके उपर जो yellow color से दिख रहे हैं, आपको, वो है metacarpus, आपको एक wrist में मिलेंगे 5, और वहीं उसके उपर जो आपको green, blue and orange या red color से जो दिख रहे हैं, phalanges, वो एक wrist में आपको 14 मिलेंगे, so यहां पे, जो total number of bones आपके wrist म मिला के वो हो गई है, 54, वहीं अगर हम अपने appendicular skeleton में आगे बढ़ें, तो आपको मिलेगी hip bone, जिसे हम pelvic bone भी बोलते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होगे, यहां पे इस image में, यह एक large और irregular type की bone है, यह भी हमारे body में दो होती है, एक right part में, एक left part में, और अग एक बात औ और इस hip bone की खासर में बता दूँ, जब हम छोटे होते हैं, बचे होते हैं, तो यह हमारे body में तीन पार्ट में रहती है, जिसको हम ileum, iskyum और pubis बोलते हैं, और जैसे-इसे हमारे skeleton है, mature होता जाता है, तो यह तीनों combine हो जाती है, एक दूसरे से fuse जाती है, और सिर्व बन के एक bone बसती, hip bone बोलते हैं, जिसको, okay, so यह हमारे body में total number of hip bone किती हुई, two, right part में और left part में राके, अब हम आगे बढ़ते हैं, अपने appendicular skeleton में, तो आपको मिलेंगे legs, legs में total number of bones होती है, eight, मैं एके करके बात करता हूँ, जैसे जो हम thigh में आते हैं पहले, जो thigh में हमारे bone होती इसको बोलते हैं femur, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, so हमारे body में दो femur होती है, एक right part में, एक left part में, okay, एक right leg में, एक left leg में, so दो femur होई, फिर उसके नीचे अगर आप उतरेंगे, तो आपको मिलेंगी tibia, tibia bone क्या होती, just जो आपके knee से connected रहती है, जैसे कि आप द knee की उपर एक छोटी सी bone दिख रही होगी, ये एक फिरा से triangle, triangular shape की bone है, circular shape की bone है, और एक flat bone है, जो आपको दिख रही होगी, एक systemoid bone है, इसको बोलते हैं patela, so हमारी body में दो patela होता है, एक right knee में, एक left knee में, so total number of bones हो ही आपके leg में, eight, अब बात करते हैं आपके ankle and foot की, हमारे एक foot में आपको मिलेंगे seven tarshals और वहीं आपको मिलेंगे five metatarshals, जिसे हमारे wrist में carpus थे ना, और metacarpus थे, तो same उसी तरह हमारे pair में होते हैं, tarshals और metatarshals, यहाँ पे number थोड़ा अलाग लग है, उस पे eight थे, carpus, और यहाँ पे seven है, tarshals, so इसमें confuse मत होईगा, so दोनों fit मिल आपके body में total कितने tarshals हुए, 14 tarshals हुए और 10 metatarshals हुए, okay, और आपके foot में मिलेंगे आपको phalanges, यहाँ पे 14 phalanges मिलेंगे आपको एक foot में अपने, जैसे कि आप यह जो green, dark green और yellow color का diagram देख पा रहे हैंगे, phalanges, जो आपकी pair की उंगलिया हैं, इसको phalanges बोलते हैं, so एक पैर के उंगलियों में किती होंगी, 14, दोनों पैरों को मिला के किती होंगी, 28, so आपके पैरों में भी same आपके wrist की तरह 28 phalanges है, so इसमें confused मत होगेगा, total number of phalanges अगर कोशन आए कभी कि आपके body में किते होते हैं, तो 28 आपके pair में होते हैं, और 28 आपके wrist में होते हैं, so total number of ph fit मिला के 54, नहीं, 52 हुई ना, so calculate करते रहा करो यार, यहां पे 14 tarshals थे, और 10 metatarshals थे, और 28 phalanges थी, so total किती हो गई, 52, so आपके ankle or fit मिला के आपकी जो bones होई, वो किती हो गई, 52, so इस तरह से अगर आप total in bones का sum करेंगे, तो आपके appendicular skeleton होगा, उनका bone का sum आएगा, 126, जैसे क pectoral girdle में किती bones थी, 4, 2 scapule थे और 2 clavicle थे, वहीं जो arms में आपकी 2 bone थी, 1 humerus थी, so 2 हाथ की humerus 2 हो गई, और फिर आपके जो 4 arm में total number of bones किती होई, 4, 2 radius, 2 अलना, वहीं फिर आगे पढ़तें, जो हमारे hip bone था, वह किती थी, 2, और फिर हमारे leg में total number of bone किती थी, 8, और फिर हम and fit में total number of bone किती थी, 52, और वहीं हमारे wrist में किती bone थी, total number of bones 54, so इन सब का जब आप सम करेंगे, तो आप को हाँ समय लेगा 126, so हमारे appendicular skeleton में 126 bone होती है, जिसके बारे हमने अभी सारी detail से देखा, और हमने पिछले वीडियो में अपने axial skeleton के बारे में detail ने बात किया सा, so total number of bones हमारे body में किती होगी, axial skeleton में 80, appendicular skeleton में 126, so total number of bone is 206, so आज आपको पूरा मालूम चल गया कि आपकी 206 हड़ी हैं और वह कौन-कौन सी हैं, कहां-कहां है, so I hope आपको यह जानकारिया बहुत अच्छी लगी होगी, अगर आपको जानकारिया अच्छी लगए तो वीडियो पर लाइक कमेंट जरूर करें, आपके लाइक कमेंट मुझे होसला देते हैं कि इसी तरह की classified information मैं आप तक हमेशा पहुचाता रहूं, और अगर आप में चैनल पर नए आए हैं तो में चैनल को subscribe कर लें, hit the bell icon, ताकि इसी तरह के वीडियो से आपको हमेशा मिलते रहें, और सबसे जोरी बात इस वीडियो को share जरूर करें, ताकि ये देश के हर कोने तक पहुंच सकें, thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye, चैन